प्यारे साथियों, जैसा कि आप लोगों का क्लास टेंथ से फाइनल बोर्ड एग्जाम 2025 में होने जा रहा है, तो यह वीडियो जो है ना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि प्यारे बच्चों अभी के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के लिए हिंदी का बिल्कुल ही Viral Subjective को, क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो कि सौ परसेंट आपके एग्जाम में आएगा। तो बिल्कुल आप लोगों को जो है ना इन सारे क्वेश्चन को याद कर लेना। मैं आपको बता दूँ, इसी चैनल पर शाम में साढ़े छः बजे डेली लाइव क्लास होता है, तो आप लोग जरूर उस टाइम जुड़िए। ज़्यादा कुछ नहीं करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लिए, ताकि क्लास का नोटिफिकेशन जैसे ही आपको मिलेगा तो आप जुड़ जाइएगा, है ना। साथ में इस नंबर पर मैसेज करके व्हाट्सएप ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, अंठानवे तीन सौ पचपन सोलह सात सौ दस पर आपको अपना नेम, जिला का नेम, क्लास टेंथ लिख के भेजना, ताकि मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा। तो चलिए देखिए, विषय कोड जो है ना प्रथम पाली में एग्जाम पड़ेगा तो विषय कोड आपका एक सौ एक, एक रहेगा, सेकंड पाली में पड़ेगा तो दो सौ एक रहने वाला है। तो चलिए बिना देरी करते हम लोग स्टार्ट करते हैं, सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे, ठीक है ना। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो आप लोग वीडियो को शेयर अपने दोस्तों में कर लीजिए। तो चलिए बिल्कुल ही देख लीजिएगा, हिंदी का यह जो है ना Viral paper है, बिल्कुल कह सकते हो गैस क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा, गारंटी के साथ बता रहा हूँ। आपको सारे क्वेश्चन को जो है ना रट लेना है। तो चलिए पहला नंबर क्वेश्चन जो बोला गया, ये प्रश्न आप लोग देखिएगा, बोला जा रहा है कि भारत में जो है ना जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रत्यक्ष और प्रमुख जो है ना कारण कैसे बनी हुई है। तो इसका उत्तर आप लोग देख लीजिएगा। देखिएगा, यह हम वास्तविक रूप से यह वास्तविक रूप से कह सकते हैं कि जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण बन माना जाता है। चूँकि मानव जिस जाति में जन्म लेता होता है वह अपने माता-पिता के पेशे के अनुसार ही जीवन भर के लिए उसी पेशे में बन जाता है, है ना। उसके बाद वह मनपसंद कार्य करना चाहता है परंतु नहीं कर पाता है, जिससे अपने समाज और देश का विकास नहीं कर पाता है। हिंदू धर्म में जाति प्रथा के तहत पेशा बदलने की अनुमति नहीं दी जाती है। तो इस प्रकार से पहला नंबर क्वेश्चन का उत्तर होगा। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दो नंबर बोला जा रहा है। दो नंबर क्वेश्चन है कि आप आपकी दृष्टि से में विश्व के दांत शीर्षक कहानी का नायक कौन है। तो उत्तर होगा हम लोगों की दृष्टि, हम लोगों की नज़र में कहानी का नायक मदन है। चूँकि लेखक का जो है ना, चूँकि लेखक का कहना है कि जो बुराई का अंत करता है उसे ही नायक माना जाता है। एक दिन की बात है, जब मदन कुछ जो ना आवारा गर्द छोकरों के साथ लट्टू को नचा रहा था, उसी मैदान में खोखा आकर कहता है कि लट्टू हम भी खेलेंगे। जब उसे मैदान जो ना मदन के द्वारा मना कर दिया जाता है तो चार घुसा खोखा को जमा देता है। उसके बाद मदन ने भी कासू के दांत तोड़ डाले। तो मदन एक ईमानदार और स्वाभिमानी बालक था, अतः कहानी का नायक मदन ही होना चाहिए। तो इस प्रकार से उत्तर होगा। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तीन नंबर बोला गया, तीन नंबर क्वेश्चन है लेखक जो है ना, लेखक मैक्स मुलर की, मैक्स मुलर के दृष्टि से सच्चे भारत का दर्शन कहाँ हो सकता है और क्यों? तो बिल्कुल उत्तर होगा, लेखक की दृष्टि से सच्चे भारत का दर्शन जो है भारत के गाँवों में हो सकते हैं, क्योंकि भारतीय ग्रामीण संस्कृति में सच्चा भारत भारत निर्हित है। भारतीय ग्रामीण लोगों में सच्चाई, प्रेम, करुणा और सहयोग की भावना कुट कुट कर भरा होता है, जबकि शहरों में ऐसा नहीं होता है। गाँवों के अपेक्षा शहर ज़्यादा प्रदूषित होता है और शहरों में लोग सिर्फ अपने से मतलब रखते हैं, शहरी लोगों में सहयोग की भावना नहीं होते हैं। अतः लेखक का कहना बिल्कुल ही उचित होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगली क्वेश्चन देखिए चार नंबर है, बोला जा रहा है क्या? बोला जा रहा है कि शिक्षा का जो ना धरे गांधी जी को क्यों मानते हैं? तो बिल्कुल देखिएगा, गांधी जी के अनुसार शिक्षा का अभिप्राय यह है कि बच्चे और मनुष्य के शरीर, बुद्धि, आत्मा आत्मा के सभी उत्तम गुणों को प्रकट किया जाए। पढ़ा जो ना पढ़ना लिखना तो शिक्षा का अंत नहीं है, आ, आ, नहीं है, वह आदि भी नहीं है। इसलिए गांधी जी कहते हैं कि बच्चों को कोई उपयोगी दस्तकारी सिखाई जाए और जिस क्षण से वह अपनी तालीम शुरू करे उसी क्षण से उत्प उसी उसी क्षण उसे उत्पादन का काम करने योग्य बना दिया जाए। कहने का अर्थ हुआ कि पढ़ाई कर लिखना पढ़ाई करना ज़रूरी है, लेकिन पढ़ाई के साथ में आपको आ, कोई भी काम अगर शुरू करना है तो बिल्कुल आप उसमें तुरंत जो है अर्निंग वगैरह करना शुरू कर दो, पैसे कमाना। गांधी जी का यही कहना था, तो आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है आपका पाँच नंबर। पाँच नंबर बोला गया प्रश्न की बताइएगा, बताना है कि जो ना शानदार लवाता किसका गिर आएगा और क्यों। ये एक क्वेश्चन है, इसी में एक और बनता है कि मेरे बिना तुम प्रभु शीर्षक पाठ के आधार पे आपको लिखना है, इस लाइन का अर्थ आप लोगों को बताना है। तो बिल्कुल देखिए, कवि के अनुसार भगत जो ना भगवत महिमा पाठ जो ना भाग भगवत भागवत महिमा पाठ की आस्था में निर्हित होता है। भक्त चूंकि भगवान का जो ना दृष्ट आधार होता है, यानी कि जो भगत है वो भगवान की पूजा करते हैं और अपनी दृष्टि से उनको आंखों से देखते हैं। लेकिन जब वो भक्ति रूपी आधार जो ना भक्ति भक्त रूपी आधार ही नहीं होगा, आधार नहीं होगा तो भगवान की पहचान भी मिट जाएगी। भगवान का लवादा अथवा जो ना नाम पहचान सब चूंकि गिर जाएगा। तो इस प्रकार से आपको याद रखना, बिल्कुल आपके एग्जाम में आएगा, आपको इन सारे क्वेश्चन को याद कर लेना है। याद करके आपको जो है ना एकदम एग्जाम के टाइम में जाना है इन सभी क्वेश्चन को। चलिए क्वेश्चन नंबर छः आपका होता है कि कवि जीवनानंद दास अगले जन्म में अपने मनुष्य होने में क्यों संदेह करता है, इसका कारण क्या हो सकता है।
तो उत्तर होगा, भारतीय समाज में यह मान्यता है कि जीवों की चौरासी लाख योनियों हैं, यानी जीवों की लगभग चौरासी लाख योनियां हैं और मनुष्य जो ना योनि अच्छे कर्मों के बाद ही आ, केवल एक बार ही मिलता है, इसीलिए कभी अगले जन्म में मनुष्य होने में संदेह करता है। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है सात नंबर, ये बोला कि बेटे के आंसू कब आते हैं और क्यों, अक्षर ज्ञान शीर्षक पाठ कविता के आधार पर उत्तर दें। टोटल होगा, सीखने के क्रम में बार बार प्रयास करने पर भी जब बालक विफल हो जाता है तो पहली विफलता पर आंसू आ जाते हैं, क्योंकि कठिनतम प्रयास के बाद विफल होना कष्टदायी स्थिति उत्पन्न करता है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है हमारा आठ नंबर। आठ नंबर क्वेश्चन बोला गया, भारत में भारत माता शीर्षक कविता में कवि जो है भारतवासियों का कैसा चित्र खींचता है। तो देखिएगा, प्रथम अनुच्छेद में कवि ने भारत माता के रूपों का सची जो ना सजीवनात्मक रूप प्रदर्शित किया है और कहा है कि गांवों में बसने वाले भारत माता आज धूस धूल धूल जो ना धूसरित शस्य श्यामला न रहकर उदासीन बन गई है। आज भारत माता का आंचल मैला हो गया है, गंगा यमुना के जल प्रदूषित हो गए हैं। आज भारत माता मिट्टी की एक उदासीन प्रतिमा के जैसी हो गई है। तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ेंगे तो नौ नंबर क्वेश्चन हो जाता है और नौ नंबर क्वेश्चन बोला गया कि लक्ष्मी कौन थी, उसकी पारिवारिक स्थिति का चित्र प्रस्तुत कीजिए। तो देखिए, लक्ष्मी दाते विश्वास कहानी की प्रमुख पात्रा है। उसका पति लक्ष्मण जो ना कलकत्ता में नौकरी करता है। पति के द्वारा प्राप्त राशि से उसका घर परिवार नहीं चलता है, तो वह तहसीलदार साहब के घर पर छोटे मोटे काम करके किसी तरह जीवन यापन करती है, कर लेती है। लक्ष्मी के पास एक छोटा सा झोपड़ी नुमा घर है जो बांस एवं पुआल से बना हुआ है। लक्ष्मी के चार संतान हैं, जिसमें छोटे जिसमें दो बेटे एवं दो बेटियां थी। लक्ष्मी के पूर्वजों द्वारा छोड़ा गया एक बीघा खेत है। किसी तरह लक्ष्मी ने उसमें खेती करवा खेती करवाई है। वर्षा नहीं होने से अंकुल जल जल गए हैं तो कहीं कहीं धान सूख गए। तो इस प्रकार से उत्तर होगा। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाता है दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि मंगम्मा की अपनी बहू के साथ किस बात को लेकर के विवाद था। तो मंगम्मा की जो बहू थी वो थी नंजम्मा और विवाद था खोखा को लेकर के, सीधा लिख सकते हो इतना ही। आ नहीं तो ये लिखो, एक दिन बहू ने किसी बात पर पोते की पोटे की पिटाई, पोटे की जो है ना पोटे की पीट दिया, यानी पोटे को पीट दिया। इस पर आ, मतलब कि उनकी बहू नंजम्मा जो वो अपनी बेटे को पीट दिया। इसीलिए मंगम्मा ने कहा आ, क्यों रे राक्षसी, इस छोटे बच्चे को क्यों पीट रही है। इस पर बहू ने नंजम्मा को जो है ना खरी खोटी सुना दिया। इस बात को लेकर के मंगम्मा का बहू के साथ में विवाद हो गया। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह नंबर प्रश्न बोला गया कि बताइए देवनागरी लिपि में कौन कौन सी भाषाएं लिखी जाती है। तो उत्तर होगा देवनागरी लिपि में हिंदी, संस्कृत, नेपाली, ने, नेवारी, मराठी, मैथिली, मगही एवं भोजपुरी भाषाएं लिखी जाती है, जो भारत के संपूर्ण क्षेत्रों में यह लिपि फैला हुआ है। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाता है बारह नंबर प्रश्न। क्या बोला, ध्यानपूर्वक देखिएगा। प्रश्न है कि बहादुर के चले जाने पर सबको पछतावा क्यों होता है। तो देखिए बहादुर पर जो है ग्यारह रुपये चोरी करने का आरोप लगाया था। कौन लगाया था? उनके रिश्तेदारों ने लगाया था। ये याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में आता है ना। तो चलिए अब देखते हैं इसका सब्जेक्टिव है ना। तो बहादुर के चले जाने पर सबको पछतावा होता है क्योंकि बहादुर घर के सभी कार्य को, को जो है ना कुशलतापूर्वक करता था। घर के सभी सदस्य को आराम मिलता था। किसी भी कार्य हेतु हर सदस्य बहादुर को पुकारते रहते थे। वह घर के कार्य से सभी को मुक्त रखता था। साथ रहते रहते सबसे हिल मिल गया था। डांट फटकार के बावजूद काम करता था। यही सब कारणों से उसके चले जाने पर सबको पछतावा होता है। अब बहादुर जो है क्यों चला गया था? तो बहादुर जो है लेखक के घर में काम करता था। एक दिन क्या हुआ कि बहादुर जो है लेखक और उनकी पत्नी का जो व्यवहार था वो दोनों एकदम चेंज हो गया था, बदल गया था बहादुर के प्रति। इसलिए बहादुर को लगा कि अब मुझे यहाँ पर नहीं रहना चाहिए, तो घर छोड़ करके वो चले गए थे। तो ये भी पॉइंट याद रखिएगा, बस छोटा बहुत लिख देना है। आगे बढ़ेंगे, एक और क्वेश्चन आपका होता है तेरह नंबर, और तेरह नंबर जो क्वेश्चन है ध्यानपूर्वक देखिएगा। प्रश्न हमारा होता है कि राजनीतिक मूल्यों से साहित्य के मूल्य अधिक अस्थायी कैसे है होते हैं, परंपरा का मूल्यांकन पाठ के अनुसार लिखिए। तो उत्तर होगा कि लेखक कहते हैं कि साहित्य के साहित्य के मूल्य राजनीतिक मूल्यों की अपेक्षा अधिक अस्थायी है। इसी पुष्टि में अंग्रेज कवि टेस है ना टेनिसन द्वारा लेटिन कवि वर्जिल पर रचित उस कविता की चर्चा करते हैं जिसमें कहा गया कि रोमन साम्राज्य का वैभव समाप्त हो गया, पर वर्जिल के काव्य सागर की ध्वनि तरंगे हमें आज भी सुनाई देती है और हृदय में को आनंद विहबल जो ना विहल्लूर कर देता है। हम कह सकते हैं कि ब्रिटिश साम्राज्य के पतन के बाद जब उसका उस जब उसका नाम लेने वाला नहीं रह जाएगा तब भी जो ना शेक्सपियर, मिल्टन और शैली विश्व संस्कृति के आकाश में पूर्व की भांति जगमगाते नजर आएंगे और उनका प्रकाश पहले की अपेक्षा करोड़ों नई आंखें देखेंगे। कहने का अर्थ हुआ कि तीन व्यक्ति है, पहले के टाइम में जो अंग्रेज राज करता था हमारे देश में, तो उसमें था तीन व्यक्ति, एक था शेक्सपियर, दूसरा था मिल्टन, तीसरा था शैली। ये तीनों व्यक्ति क्या हुआ, जो संस्कृत भाषा हमारा है उसको बढ़ावा इन्होंने दिया, इस कारण से अभी भी इनका नाम लिया जाता है। भले ही अंग्रेज का जो है आ, आ, जो भी आ, वो राज करते थे वो सारा समाप्त हो चुका है, फिर भी लेकिन नाम चलता है। तो यही इस कहानी में बताएगा, बस इतना ही लिख सकते हो, छोटा मोटा जो भी है ना। इस प्रकार राजनीतिक मूल्य कालांतर में नष्ट हो जाते हैं, हैं पर साहित्य के मूल्य अधिक अस्थायी होते हैं ना, इस प्रकार से। आगे बढ़ेंगे, अब होता है जो है चौदह नंबर क्वेश्चन, और चौदह नंबर क्वेश्चन आपसे बोला गया कि अपने विवाह के बारे में बिरजू महाराज क्या बताते हैं। तो देखिए, बिरजू महाराज की शादी अठारह साल की उम्र में हुई थी। उस समय जो है ना, उस समय विवाह करना महाराज अपनी सबसे बड़ी गलती मानते थे, मानते हैं। लेकिन बाबूजी की मृत्यु के बाद माँ ने घबराकर जल्दी में शादी कर दी। शादी को अपने जीवन में जो ना नुकसानदेह मानते हैं। विवाह की वजह से ही महाराज जी नौक नौकरी करते रहे। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर होता है प्रश्न है कि कभी गुरु नानक किसके बिना जगत में जन्म व्यर्थ मानते? तो राम नाम के बिना, सिंपल सा याद रखिएगा। आ नहीं तो ऐसे लिखिए, कभी गुरु नानक राम नाम के बिना जगत को, जगत में यह जन्म व्यर्थ, जन्म लेना व्यर्थ मानते हैं। राम नाम के बिना व्यतीत होने वाला जीवन केवल विष का भोग करता है। तो इस प्रकार से उत्तर होगा। आगे बढ़ेंगे तो हो जाता है हमारा सोलह नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि कवि रसखान कृष्ण को चोर क्यों कहते हैं ना, कवि रसखान जो है कृष्ण को चोर क्यों कहते हैं? तो उत्तर होगा कवि कृष्ण राधा के प्रेम में मन मुग्ध हो गए हैं, उनके मनमोहक छवि को देख करके मन पूर्णता उस युगल में रम जाता है। उन्हें लगता है कि इस देह में से मन रूपी मणि को कृष्ण ने चुरा लिया है। चित्र राधा कृष्ण के युगल जोड़ी को में लग चुका है। अब लगता है कि यह शरीर मन एवं चित्तित जो ना चित्त रहित हो गया है, इसलिए चित्र हरने वाले कृष्ण को चोर कहा गया है। उसकी मोहिनी मूरत मन को इस प्रकार चुराती है कि कभी अपनी जो है ना सुध को खो बैठते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो क्वेश्चन हमारा होता है ये हो जाता है जो है सत्रह नंबर। और प्रश्न की जो ना प्रज्वलती क्षण की दोहरी जो ना दोपहरी से कवि का क्या आशय है? तो देखिए उत्तर होगा कि हिरोशिमा में जब बम का प्रहार हुआ तो प्रचंड लोगों से तेज प्रकाश निकला और वह चारों तरफ फैल गया। इस अप्रत्या जो ना अप्रत्याशित प्रहार से हिरोशिमा के लोग जो ना हतप्रस्त हो रह गए।
उन्हें सोचने का अवसर नहीं मिला। उन्हें ऐसा लगा कि धीरे धीरे आने वाला दोपहर आज एक क्षण में ही वो उपस्थिति हो गया, है ना। तो बम से जो ना प्रज्वलित अग्नि अग्नि एक क्षण के लिए दोपहर का दृश्य प्रस्तुत हुआ। कहने का अर्थ हुआ कि प्रज्वलित क्षण यानी कि दोपहर का टाइम हुआ भी नहीं था, बम वहाँ पर ब्लास्ट हो गया था। कहाँ? हिरोशिमा में। हिरोशिमा में जैसे ही ब्लास्ट किया गया था तो वहाँ क्या हुआ कि जैसे ही ब्लास्ट होगा तो आग वगैरह तो बहुत सारा होगा, रोशनी करेगा, तो इस कारण से लगा कि दोपहर बहुत ज़्यादा हो गया, एकदम कह सकते हो 40 डिग्री 45 डिग्री सेल्सियस वहाँ पर धूप के जैसा तापमान हो गया। तो इस प्रकार से लगा दोपहर हो गया, है ना। इसके आगे होगा कि जिसे कवि के द्वारा जो ना प्रज्वलित क्षण की दोपहरी कहा गया, और कब प्रज्वलित क्षण किनके द्वारा कहा गया? कवि के द्वारा। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। आगे बढ़ेंगे तो हमारा हो जाता है अठारह नंबर क्वेश्चन। अठारह नंबर है कि कवि रैनन बारिया लिख के किसको जो है ना किसको कैसा सुख देते हैं? तो कवि कहते हैं कि भक्त भगवान की कृपा दृष्टि की जो है ना सस्या है। कवि कहते हैं कि नरम कपोलों पर जब भगवान की कृपा दृष्टि विश्राम विश्राम लेती है तब भगवान को सुख मिलता है, आनंद मिलता है। अर्थात भगवान भक्त भगवान को का कृपा पात्र होता है और भक्त भक्त रूपी पात्र से भगवान भी सुखी होते हैं। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाता है उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि कासू और मदन के बीच झगड़े का कारण क्या था? तो साहित्य की हिंदी साहित्य के महान नकेलवादी लेखक नलिन विलोचन शर्मा का कहना है कि मदन और कासू के बीच झगड़े का मूल कारण लट्टू का खेल को माना जाता है, क्योंकि मदन को जब ड्राइवर के साथ ड्राइवर के द्वारा गाली नहीं छूने दिया जाता है गया था तथा उसे धकेल दिया गया, इस बात को लेकर के मदन ने कासू के कासू को लट्टू खे, खेलने से इनकार कर दिया, जिससे कासू और मदन के बीच में झगड़ा होने लगा। चलिए आगे हम लोग बढ़ेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगली क्वेश्चन हमारा हो जाता है जो है ना बीस नंबर प्रश्न होगा कि नृत्य की शिक्षा के लिए पहले पहल बिरजू महाराज किस संस्था से जुड़े और वहाँ किनके संपर्क में आए? तो उत्तर होगा नृत्य की शिक्षा के लिए शिक्षा के लिए पहले पर बिरजू महाराज निर्मला जी के स्कूल दिल्ली में हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक से जुड़े। निर्मला जी का एक स्कूल था, है ना, उनका स्कूल का नाम क्या था? हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक। तो उसमें जुड़े, वहाँ के कपिल जी, लीला जो ना कृपलानी आदि के संपर्क में आए। तो इस प्रकार से उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, एक और क्वेश्चन आपका हो जाता है इक्कीस नंबर प्रश्न होगा कि गांधी जी की बढ़िया शिक्षा किसे कहते हैं? तो गांधी जी के अनुसार अहिंसक प्रतिरोध सबसे उत्तम और बढ़िया शिक्षा है। वह बच्चों को मिलने वाली साधारण अक्षर ज्ञान के बाद जो है ना बाद नहीं पहले होनी चाहिए। शिक्षा का जरूरी अंग यह होना चाहिए कि बालक जी जो ना जीवन को संग्राम में प्रेम से घृणा, सत्य से और सत्य और सत्य को कष्ट सहन में हिंसा को आसानी से जी, आसानी के साथ जी, जीतना सीखे, है ना। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाता है बाईस नंबर। अब बाईस नंबर क्वेश्चन होगा कि कवि की दृष्टि से दृष्टि में आज देवता कौन है और कहाँ मिलेंगे। तो उत्तर होगा कवि की दृष्टि से, दृष्टि में आप के देवता कठोर परिश्रम करने वाले मजदूर और किसान हैं। वे पत्थर तोड़ते हुए सड़क पर या खेत खलियानों में काम करते हुए मिलेंगे। किसान ही भारत के मेरुदंड हैं। जेठ के, जेठ की दोपहरी हो या ठंड की सर्दी या फिर जो ना मूसलाधार वर्षा, सभी में आज के देवता बिना थके हुए खेत खलियानों में डटे हुए मिलते हैं, है ना। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाता है तेईस नंबर क्वेश्चन। और तेईस नंबर क्वेश्चन होगा कि गांधी जी, गांधी जी किस तरह के साम्राज्य को भारत के, भारत के लिए बेहतर मानते हैं और क्यों। तो देखिए गांधी जी विभिन्न सांस्कृत, संस्कृतियों के सामंजस्य को भारत के लिए बेहतर मानते हैं, क्योंकि विभिन्न संस्कृतियों का सामंजस्य भा-, भारतीय जीवन को प्रभावित किया और स्वयं भी भारतीय, भारतीय जीवन से प्रभावित हुए। लेकिन गांधी जी कहने, गांधी जी कहते हैं कि सामंजस्य जो ना कुदरती तौर पर विदेश स्वदेशी ढंग से, स्वदेशी ढंग का होना होगा और साथ में जिसमें प्रत्येक संस्कृति के लिए अपना उचित स्थान सुरक्षित होगा। तो इस प्रकार से उत्तर होगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर तो चौबीस होगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि हिरोशिमा में मनुष्य की क्या साखी के रूप में है, हिरोशिमा में मनुष्य की साखी के रूप में क्या है। तो उत्तर होगा आज ही, आज भी हिरोशिमा में साक्षी के रूप में जो है, अर्थात साक्षी का अर्थ होता है प्रमाण, प्रमाण के रूप में जहाँ तहाँ जले हुए पत्थर दीवार पड़ी हुई है, क्योंकि वहाँ पर बम ब्लास्ट हुआ था ना, और यहाँ बम नहीं मिसाइल ब्लास्ट हुआ था, ये भी याद रखना। यहाँ तक कि पत्थरों पर टूटी फूटी सड़कें पर, घर की दीवारों पर लाश के निशान छाया के रूप में साक्षी है। मतलब आज भी आप जाओगे हिरोशिमा कभी घूमने के लिए तो वहाँ पर देखोगे इस तरह का माहौल आपको दिखेगा, है ना। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाता है पच्चीस नंबर। और पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि आ, बोला जा रहा है कि शिक्षा का धरे गांधी जी आ, क्यों मानते हैं और क्यों, ये तो मैंने आपको बता ही दिया ना, कठिनात्मक आसानी से सौंपा जा सके। चलिए देख लीजिएगा, ये फिर से बता दूं, गांधी जी शिक्षा का ध्येय चरित्र निर्माण को मानते हैं। उनके विचार के माध्यम, उनके विचार माध्यम से मनुष्य का में साहस, शिक्षा के बल, सदाचार जैसे गुणों का विकास होना चाहिए, क्योंकि चरित्र निर्माण होने से सामाजिक उत्थान स्वयं होगा। साहसी और सदाचारी व्यक्ति के हाथों में समाज के संगठनात्मक संगठना का जो ना संगठना का काम आसानी से सौंपा जा सके, सकता है। तो इस प्रकार से उत्तर होगा। हम लोग प्यारे बच्चों और भी करेंगे क्वेश्चन, है ना। क्वेश्चन हमारे साथ पास बहुत सारा है, ठीक है। ये सारा क्वेश्चन को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट रहेगा कि चैनल को ना सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन को सब्सक्राइब करके ऑल पे जरूर प्रेस कर लेना, इस नंबर पे मैसेज करके व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह जरूर ज्वाइन कर लेना, अंठानवे तीन सौ पचपन सोलह सात सौ दस पर आपको अपना नेम, जिला गरम, क्लास टेंथ लिख के भेजना है, ठीक है। और इसका पीडीएफ वगैरह और भी कहाँ मिलेगा, वायरल पेपर जो है वो कुछ ही दिनों में आपको जो ना गूगल पे जाओगे तो Mithun Study Centre सर्च करके वहाँ पर क्लास टेंथ के सेशन से जाकर के डाउनलोड कर सकते हो। नेक्स्ट क्लास में हम आपको ये भी बता देंगे। शाम में साढ़े छः बजे क्लास होता है, जरूर जुड़िए। आज का यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, और आपको किस सब्जेक्ट का पेपर चाहिए ये भी हमें बताना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।